So guys M one, M two, M three and diploma वाले स्टूडेंट्स का basic mathematics. तो गाइस सबसे पहले कमेंट करके ये मुझे बताओ कि कौन से UNIVERSITY के बच्चे हैं जो Pradeep Giri Academy को सबसे ज़्यादा फॉलो करते हैं, और जिस स्टूडेंट, जो स्टूडेंट जिस UNIVERSITY के बच्चे सबसे ज़्यादा फॉलो करते हैं उनसे जुड़ी हुई चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें अपने चैनल पे आएगी। इसलिए कमेंट में भर दो, अपने ग्रुप में शेयर कर दो, अपने UNIVERSITY का पावर दिखा दो, जिसका पावर ज़्यादा दिखेगा उससे रिलेटेड चीज़ें आपको आना और बहुत नेक्स्ट लेवल का आना स्टार्ट हो जाएगा। उससे रिलेटेड हम लाइव लेक्चर्स भी एग्जाम के एक दिन पहले ले लेंगे। इसलिए बोल रहा हूँ अपने UNIVERSITY का नाम और अपने सभी ग्रुप में शेयर कर दो कि भाई कमेंट में अपने UNIVERSITY का नाम भर जाना चाहिए और साथ में आपके मैथ का पेपर का डेट भी भर जाना चाहिए। अब इसके साथ ही गाइस एक चीज़ और बताऊंगा कि अगर आपका M one, M two, M three और basic mathematics diploma का है तो देखो गाइस एम वन होगा तो हो सकता है रेगुलर हो, ज़्यादातर लोगों का रेगुलर होगा, या तो हो सकता है इसमें किसी ना किसी को बैकलॉग लगा होगा। एम टू का भी हाल वही होगा। एम थ्री हो सकता है रेगुलर हो और कुछ लोगों का बैकलॉग लगा होगा। तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ये भी बताना कि सर मैं अभी भी इसमें फंसा हूँ कि मैं अभी रेगुलर चल रहा हूँ, सबसे पहले ये मुझे बता देना। तो गाइज ये आपको क्या करना पड़ेगा, अपने UNIVERSITY का सिलेबस निकालना पड़ेगा। सिलेबस निकालने के बाद गाइज उसके अंदर आपको देखना पड़ेगा कि आपके UNIVERSITY के अंदर आपके यहाँ कौन-कौन से टॉपिक आपको आने वाला एग्जाम है, वो चीज़ें निकालनी पड़ेगी। वो चीज़ें अगर आप निकाल लोगे तो गाइज आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा पढ़ना। इसके बाद गाइज जितना भी टॉपिक आ रहा है उसका एक प्रॉपर तरीके से जितना टाइम बचा हुआ है उस वाइज एक प्रॉपर तरीके से टाइम टेबल बनाओ। अगर आपने टाइम टेबल बना लिया, टाइम टेबल बना लिया तो गाइस आपके लिए क्या हो जाएगा पता है, आपको प्रॉपर पता चल जाएगा भाई मेरा इतने दिन में ये चीज़ें खत्म हो जाएगी। और आपके मन में क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि सर मैंने अपने यहाँ का सिलेबस निकाल लिया, टॉपिक भी निकाल लिया, पर पढ़ूंगा कहाँ? भाई जहाँ खड़े इस प्लेटफॉर्म पे Pradeep Giri Academy, बस आपको क्या करना है, अपना topic and Pradeep Giri Academy डालो, आपके स्क्रीन के सामने वो चीजें मिल जाएगी। और एक चीज और क्लियर कट बताना चाहूंगा, इंजीनियरिंग में आ हर जगह, हर जगह की चीजें मैं पहले बता देना चाहता हूं कि जो हर जगह, जैसे अभी मैट्राइसेस ले लेता हूं, मैट्राइसेस में बहुत सारी UNIVERSITIEZ के अंदर है, बस ये है कि कहीं चार टॉपिक दिया हुआ है, कहीं पांच टॉपिक दिया है, कहीं तीन टॉपिक दिया हुआ है। तो भाई वो चीज़ें हमने, हम जब पढ़ा रहे थे ना, हम पूरे के पूरे टॉपिक को कवर करते हैं, हम पूरे के पूरे टॉपिक को कवर करते हैं, जिससे क्या होता है कि उसमें सभी UNIVERSITIEZ के बच्चों की चीज़ें कंप्लीट हो जाती है। तो भाई अब आप बड़े हो चुके हो, अब आप समझदार हो चुके हो, आपको टॉपिक समझ में आना चाहिए ना कि अरे ये तो मेरी UNIVERSITY का नहीं, ऐसा नहीं होता भाई, ऐसा नहीं होता। अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, चीज़ें समझ में आ गई, तो आपको कैसा भी क्वेश्चन आए, कैसे भी नंबर ऑफ क्वेश्चन आए, आप आराम से सॉल्व करके निकल जाओगे। समझ में आ रहा है मेरी बात? इसीलिए हमने बोला कि सबसे पहले सिलेबस, टॉपिक, then इसके बाद अपना टाइम टेबल, और इसके साथ ही जो भी टॉपिक आ रहा है उसके कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। अगर कॉन्सेप्ट को नहीं समझ रहे, विदाउट कॉन्सेप्ट को समझे बिना आप क्या करो, बस क्वेश्चन को लेके लिखे जा रहे हो, लिखे, एग्जाम में कुछ नहीं कर पाओगे।
ओके, आप पूरा लिखने के बाद भी वहां जाके देखोगे यार ये तो नंबर अलग है, इसलिए कॉन्सेप्ट पे फोकस करना। अगर वो समझ में आ गया तो यार नंबर कुछ भी हो अपना भाई फाड़ के आएगा, समझ में आ रहा है, एग्जाम में पूरा मस्त एकदम पूरा भर के आ जाएगा। तो टाइम टेबल। इसके बाद गाइस नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो डेली आपको अगर जैसे आज जो आपने पढ़ा, आज जो आपने टाइम टेबल बना लिया, डेली चीजें, डेली आप जो चीजें कर रहे हो, तो आप जब कल स्टार्ट करोगे ना, कल मतलब जैसे आज आप पढ़ लिए, कल फिर सुबह उठ के स्टार्ट कर रहे हो, स्टार्ट करने से पहले स्टार्टिंग का थर्टी मिनट्स आपको रिवीजन पे देना है। अगर आप रिवीजन पे नहीं दे रहे हो, सुबह उठते ही नई चीज स्टार्ट कर रहे हो, तो दो दिन के बाद देखोगे ना पुरानी चीजें सब गायब हो जाएगी, क्योंकि नंबर ऑफ सब्जेक्ट और नंबर ऑफ उसके अंदर नंबर ऑफ चीजें, नंबर ऑफ टॉपिक्स आपके दिमाग पे से बाउंस होकर नीचे गिर जाएगा। इसीलिए जब भी नया स्टार्ट करो जिस सब्जेक्ट का, पीछे वाली चीजों को क्या करना है, रिवाइज करना है, रिवीजन डेली रखना है। और गाइस एक चीज और, P Y Q, P Y Q most important है। पीवाईक्यू अगर फोकस नहीं कर रहे हो तो बहुत ज्यादा पछताओगे यार। पीवाईक्यू कॉन्सेप्ट पे फोकस कर लिया, कॉन्सेप्ट पे फोकस करने के बाद देन इसके बाद कौन कौन से क्वेश्चंस आए हैं, और मैं तो बोलूंगा ना पीवाईक्यू निकालो, पीवाईक्यू में देखो कौन से टाइप के क्वेश्चंस आए हैं, उनका डाटा बनाओ, डाटा बनाने के बाद उन्हीं के कॉन्सेप्ट को पढ़ो, उन्हीं के कॉन्सेप्ट पे Pradeep Giri academy सर्च करो, Pradeep Giri academy और टॉपिक का नाम लिखो, आपके सामने आएगा, बस वही करते जाओ, देखो आप टॉप कर डालोगे, सच बोल रहा हूँ, आप टॉप कर दोगे। और इसके साथ ही गाइस एग्जाम के दो दिन पहले आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर हमारा एग्जाम ही दो दिन बाद है और अभी तक हमारा हाल ये है। बोल रहा हूँ इंजीनियरिंग में ना लगभग 80 टू 90% बच्चों का हाल यही होता है। तो आप मत सोचो कि आप जब तक एग्जाम नहीं दे के आते तब तक ऐसा लगता है कि हमने अभी पढ़ा आधा अधूरा ही है, तो आपका नहीं, बहुत लोगों का ऐसा हाल होता है। तो अगर मेरा तो यही कहना है कि अगर आपके पास अच्छा खासा टाइम है तो दो दिन पहले ख़त्म कर दो, अगर आपके पास टाइम ही दो दिन का है तो उन दो दिनों के अंदर आपको पीवाईक्यू को एनालाइज करके उसमें से टॉपिक निकाल के उनके कॉन्सेप्ट को समझ के फटाफट सॉल्व करना पड़ेगा, इस तरह की चीज़ों को करना पड़ेगा। और साथ में गाइस हमने एम वन sppu वाले बच्चों, मुंबई वाले बच्चों, इन दोनों के लिए क्रैश कोर्स लाया। मुंबई वालों का तो अब खत्म भी होने जा रहा है, उनका बस एक ही मॉडल बचा है। वो चीजें हमने करके दिखाई, जो बोलते थे नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा, हमने बच्चों को क्रैश कोर्स बस नाम का था, बस जीरो से एकदम बेसिक से पढ़ा है। मैं देख रहा हूं कि ऐसे बच्चे जिनको मैथ का ठीक से फॉर्मूला तक भी नहीं आता था, वो बच्चे लास्ट तक जब तीसरा दिन स्टार्ट हुआ ना क्रैश कोर्स का, फटाफट फॉर्मूले बता रहे। यही तो जलवा होता है Pradeep Giri Academy का। हम एकदम बेसिक से पढ़ाते, एकदम जीरो लेवल से पढ़ाते हैं कि जीरो से पढ़ाएंगे तो जो ऊपर वाला बच्चा है उसको अपने आप समझ में आ जाएगा, बट इस बच्चे को भी हमें ऊपर लेके जाना, यही हमारा टारगेट होता है। तो मुंबई वालों का ऑलरेडी क्रैश कोर्स चल रहा है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन करो। दो ऑप्शन है वहाँ, recorded as well as live का। पुणे वाले बच्चों ऑलरेडी आपका एग्जाम और आज से क्रैश कोर्स स्टार्ट हो जा रहा होने जा रहा है पुणे वाले बच्चों का। और अगर अभी आपने ज्वाइन किया तो फटाफट फटाफट ज्वाइन करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फटाफट ज्वाइन करके आज के पहले दिन से ही क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लो, ओके। और बाकी UNIVERSITY के बच्चों को यही बोलूंगा कि अगर अपना पावर दिखाओ, अगर आपके UNIVERSITY में पूरे के पूरे बच्चे हमें ही फॉलो करते हैं तो आपसे जुड़ी हुई चीज़ें भी अपने चैनल पे हम क्या करेंगे, सेपरेट तरीके से लेके आएंगे। तो भाई ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है हमारा ऐप, इसको डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा, फटाफट डाउनलोड कर लो। और डाउनलोड करने के बाद आप कमेंट सबसे पहले करो और अपना एक अच्छा खासा ग्रुप बना लो, और उस ग्रुप में हो सके तो हमें भी ऐड कर लो, हमें पता चलेगा कितने सारे बच्चे इस UNIVERSITY की हमें फॉलो कर रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।